तू ही सागर, तू ही सागर है, तू ही किनारा। ढूंढता है तो किसका सहारा? ढूंढता है तो किसका सहारा?
नमस्कार। सुप्रभातम। राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो शून्य दो शून्य इस विवेचन के एक श्रेणी में, ये दूसरे भाग में मैं Bhadrayu गुजरात से आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। पहले एपिसोड में हमने राष्ट्रीय शिक्षा नीति में प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में देने के बारे में थोड़ी बातचीत की थी। कई लोगों ने ये प्रश्न उठाए हैं कि आप अपनी मातृभाषा में बात क्यों नहीं कर रहे हैं। एक महाशय ने तो ऐसा भी बोल दिया कि गुजराती होने के कारण भी आप हिंदी में बोल रहे हैं, ये थोड़ा सा नाटक कर रहे हैं। मैं उनका आदर करता हूँ, लेकिन ये स्पष्टता करनी जरूरी है कि पूरे भारतवर्ष में इस नीति के बारे में हमारे विचार पहुँच सके, ऐसे मंगल उद्देश्य से मैं मातृभाषा में नहीं लेकिन राष्ट्रभाषा में बात कर रहा हूँ। मेरी राष्ट्रभाषा कोई कम अहमियत नहीं रखती है, इसीलिए मैं उसको वाजिब समझता हूँ और उनको ही आगे बढ़ाने का निश्चय करता हूँ। मैंने अगले एपिसोड, पिछले एपिसोड में बताया था कि मातृभाषा में प्राथमिक शिक्षण होना चाहिए, होना ही चाहिए। एक ही भारत देश ऐसा है कि जो थोड़े गलत मार्ग पर चला है कि वो अंग्रेजी के माध्यम से प्राथमिक शिक्षा दे रहा है। मैंने वो भी बात बताई थी कि I would like to congratulate the government कि उन्होंने ये बातें मातृभाषा में प्राथमिक शिक्षा की बातें नीति में स्पष्ट की है। लेकिन एक छोटी सी फरियाद भी रखी थी कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति क्लियरली ऐसा कहीं भी नहीं कह रही है कि भारतवर्ष में इस नीति के बाद मातृभाषा में ही प्राथमिक शिक्षण होगा। Very clearly it is mention. मैं आपको लाइन टू लाइन पढ़कर बताना अच्छा समझूंगा। कोट।
जहाँ तक संभव हो, कम से कम ग्रेड पाँच तक, जहाँ तक संभव हो, कम से कम ग्रेड पाँच तक। लेकिन बेहतर यह होगा कि यह ग्रेड आठ और उससे आगे तक भी हो। शिक्षा का माध्यम घर की भाषा, ऑब्लिक मातृभाषा, ऑब्लिक स्थानीय भाषा, ऑब्लिक क्षेत्रीय भाषा होगी। इसके बाद घर ऑब्लिक स्थानीय भाषा को जहाँ भी संभव हो भाषा के रूप में पढ़ाया जाता रहेगा। सार्वजनिक और निजी दोनों तरह की स्कूल इसकी अनुपालना करेंगे। That means it is very clear that policy is not going to impose कि आपको प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में ही देनी होगी या तो लेनी होगी, जहाँ तक संभव हो। मैं ऐसा मानता हूँ कि लोकशाही राष्ट्र में ये ऐसा ही करना होगा। ऐसी मज़बूत बात रखने का इतना सहज नहीं है जितना और देशों में हो सकता है। मेरा कोई कंप्लेन नहीं है इसके बारे में, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि इस नीति में इतना स्पष्ट करना ज़रूरी होगा और वो किया होता तो अच्छा रहता कि आप कोई भी माध्यम में अपने बच्चे को प्राथमिक शिक्षा दो, लेकिन वहाँ की मातृभाषा एक सब्जेक्ट के तरीके से वेरी डीपली फुल इंटरेस्ट उस स्कूल में पढ़ाई जानी चाहिए। हमने 2010 में एक मातृभाषा वंदना यात्रा का आयोजन किया था। उसमें दो पॉइंट थे कि आप अपने बच्चे को मातृभाषा में प्राथमिक शिक्षा दो, वो बेहतर ही है, पूरे भारतवर्ष में नहीं विश्व में ये साबित हो चुका है। लेकिन आप मातृभाषा में शिक्षा दो, उसी वक्त पे वो स्कूल को रिक्वेस्ट करो कि अंग्रेजी एज अ लैंग्वेज अच्छी तरह से पहले से पढ़ाए। और दूसरा विकल्प हमने ये दिया था कि आप हमारे समझाने पर, विश्व के कहने पर भी अपने बच्चे को मातृभाषा में प्राथमिक शिक्षा नहीं देना चाहते तो अंग्रेजी माध्यम की वो स्कूल को रिक्वेस्ट करो कि वो एक सब्जेक्ट के तौर पर मातृभाषा अच्छी तरह से गहराई से पढ़ाएँ। This is enough for that issue. मैं एक बार अच्छी सी जो है वो बताना चाहूँगा जो भाषा से रिलेटेड है, इसीलिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति के 4.16 में एक बहुत अच्छी बात बताई है। The languages of India के ऊपर एक मजेदार प्रोजेक्ट गतिविधि में बच्चों को शामिल किया जाएगा। ग्रेड सिक्स टू एट के लिए एक भारत श्रेष्ठ भारत की पहल की जाएगी। इस प्रोजेक्ट में छात्र अधिकांश रूप से प्रमुख भारतीय भाषाओं की उल्लेखनीय एकता के बारे में जानेंगे, जिसके तहत उनके सामान्य ध्वन्यात्मक और वैज्ञानिक रूप से व्यवस्थित वर्णमाला और लिपियों, उनकी सामान्य व्याकरणीय संरचनाओं, संस्कृत, अन्य शास्त्रीय भाषा से इनकी शब्दावली के स्रोत और उद्भव को ढूँढने के लेकर इन भाषा के समृद्ध अंतर्भाव और अंतरों को समझना शामिल है। I am very happy that राष्ट्रीय शिक्षा नीति is thinking for the languages of India. और ये भी अच्छी बात है कि एक अवैधानिक अनौपचारिक प्रकल्प के तौर पे भारतीय भाषाओं का परिचय देना पसंद किया है। यहाँ एक बात भी स्पष्ट कर लूँ, ये बातें जो अदर लैंग्वेजेस के लिए होगी वो प्रकल्प के तौर पे होगी, और एक विधान बहुत स्पष्ट लिखा हुआ है, इसमें किसी भी रूप में मूल्यांकन शामिल नहीं होगा। हमारी एक कमजोरी वो है कि हम अच्छे से कोई टॉपिक को पाठ्यक्रम बता, बना देते हैं, पाठ्यक्रम बनाने के बाद उसका मूल्यांकन कर देते हैं, तो उनका वैल्यू थोड़ा कम होता है और वो पढ़ने और भूल जाने का विषय बन जाता है। भाषा फॉर्मूला के बारे में संस्कृत की भी चिंता राष्ट्रीय शिक्षा नीति में की गई है और ये स्पष्ट किया है कि संस्कृत को त्रिभाषा के मुख्य धारा विकल्प के साथ स्कूल और उच्च शिक्षा के सभी स्तरों पर छात्रों के लिए एक महत्वपूर्ण समृद्ध विकल्प के रूप में पेश किया जाएगा। यहाँ भी मैं एक बात स्पष्ट कर लूँ, मातृभाषा में जो नीति आने के बाद हम बोलने लगे थे कि प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में होगी, ऐसा लिखा है, नहीं ऐसा नहीं है। संस्कृत को बहुत वजूद दे दिया गया, ऐसा लिखा है, ऐसा भी नहीं है। वो त्रिभाषा फॉर्मूला के साथ एक मुख्य आधार बनाने की बात है। और उच्चारण के माध्यम से पाठ्य पुस्तकों में और हर एक जगह पर संस्कृत को प्राधान्य देने की बात राष्ट्रीय शिक्षा नीति में की गई है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो शून्य दो शून्य में भाषाओं का स्थान कहाँ है, ये बताने के लिए मैंने आज की बात रखी है। मैं फिर से ये स्पष्ट कर दूँ, मातृभाषा में प्राथमिक शिक्षा होनी चाहिए, लेकिन होगी ही ऐसा नीति में नहीं किया गया है। संस्कृत एक मुख्याधार भाषा बन सकती है with the help of the त्रिभाषा फॉर्मूला। वो भी इतना क्लियर कर लें कि आज हिंदी का, संस्कृत का स्कूल शिक्षा से, शालेय शिक्षण से ही नाता टूटता जा रहा है। तो ये बात सोचनी होगी कि हम हिंदी को, हम संस्कृत को और ऐसी जो त्रिभाषा फॉर्मूला वाली बात है उनको कैसे आगे बढ़ा पाएंगे। मैं फिर, फिर से एक बार आनंद भी व्यक्त करूं कि भाषाओं के बारे में The Languages of इंडिया के नाम से एक प्रकल्प की बात, अच्छा प्रकल्प लेके आई है शिक्षा नीति। लेकिन आज जहां हिंदी नहीं है, आज जहां मातृभाषा नहीं है, आज जहां संस्कृत नहीं है, तो आगे उनका आधार कैसे खड़ा करेंगे, इसकी कोई स्पष्टता राष्ट्रीय शिक्षा नीति में नहीं है। आज की बात मैं यहां विराम दूं, फिर से मिलेंगे अगले एपिसोड में, जहां हम बात करेंगे five plus three plus three plus four जो ढांचा बदला गया है उनके बारे में हम दस मिनट बात करेंगे। So nice of you to be with me. आपके सुझाव का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। गुजरात से Bhadrayu का नमस्कार।
तू ही सागर, तू ही सागर है, तू ही किनारा। ढूंढता है तो किसका सहारा, ढूंढता है तो किसका सहारा।